हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग एक बार फिर से ctet 2019 की तैयारी के लिए जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और अलग-अलग सब्जेक्ट के इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस सेट लेकर आया आते हैं, उसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए आज आपको मिलेगा evs pedagogy का पहला प्रैक्टिस सेट। इसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि पिछले वर्षों में पूछे गए हैं उन क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे। हालांकि क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूं, लेकिन एक बार फिर से आप लोग इन सभी क्वेश्चंस को रिवाइज कर लीजिए क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया, और एक एक करके सभी क्वेश्चंस को देखते रहिएगा, साथ में क्वेश्चन का आंसर जरूर देते रहिएगा। कल हम लोगों ने हिंदी पेडोगॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे थे, आज इसी सीरीज में आगे बढ़ के ईवीएस यानी कि पर्यावरण के शिक्षा शास्त्र के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। तो एक एक क्वेश्चन का आंसर साथ में जरूर देते रहिएगा, पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को व्याख्या सहित हम लोग हल करेंगे और एक एक चीज़ को साथ में ही पॉइंट वाइज समझते रहेंगे। दोस्तों साथ ही साथ बताना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके पास में एक बेल आइकन दिखेगा उसे ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे और सभी वीडियोज़ आप एकदम समय पर देखते रहें, क्योंकि CTET में ज़्यादा टाइम भी नहीं बचा है। आप लोग अच्छे से तैयारी में अभी से लग जाइए, तभी आपका पूरा सिलेबस कवर हो पाएगा और 120 प्लस अंक आप लोग आसानी से ला पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। ctet 2019 नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें आपको मेरी 2019 की सभी लेटेस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस एक ही स्थान पर मिल जाएंगी, तो वहाँ से उन सभी वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा। चलिए अब देखते हैं पहले क्वेश्चन से। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर की ईवीएस की पढ़ाई का प्रमुख उद्देश्य है। तो प्राथमिक स्तर में जो पर्यावरण अध्ययन की पढ़ाई कराई जाती है, हमारा परिवेश पढ़ाया जाता है, पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है, तो इसका उद्देश्य क्या होता है, किस लिए पढ़ाया जाता है। तो देखिए दोस्तों चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, जल्दी से आंसर बताइए कौन सा सही हो जाएगा। तो सेकंड नंबर ऑप्शन दिया गया है, कक्षा की पढ़ाई को शिक्षार्थी के विद्यालय के से बाहर के जीवन से संबंधित करने में सहायता करना, यानी कि पर्यावरण अध्ययन किस लिए सहायक होता है, किसमें सहायक होता है। तो बच्चों की जो पढ़ाई होती है वो विद्यालय से बाहर का जो जीवन होता है, उसका जो व्यवहारिक ज्ञान होता है, व्यवहारिक जीवन होता है जिसे वो अपने जीवन में प्रयोग करता है, उसके बारे में उसे जानकारी प्राप्त हो, उन चीज़ों को वो समझ सके, उसमें ईवीएस के द्वारा सहायता मिलती है और वो उन चीज़ों के बारे में आसानी से समझ पाता है। तो इसका आपका सेकंड नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आप लोग साथ में आंसर जरूर देते रहिएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पर। तो सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है, पर्यावरण की पुस्तक में विभिन्न प्रकरणों में एक खंड करके देखो को शामिल किया गया है, जिसका उद्देश्य क्या है। आपने पुस्तकें देखी होंगी, पर्यावरण अध्ययन किया किसी भी सब्जेक्ट की, उसमें आपको मेनली पर्यावरण अध्ययन में एक बॉक्स बना हुआ मिलता है, उसमें लिखा होता है करके देखो, यानी कि स्वयं करके देखने के लिए कहा जाता है। तो ऐसा क्यों कहा जाता है, करके देखने से क्या तात्पर्य है। तो ये चारों ऑप्शन दिए गए हैं, आपको जल्दी से इनमें देख के जल्दी से बताना है आंसर कौन सा सही होगा। तो फोर्थ नंबर ऑप्शन में दिया गया प्रत्यक्ष हस्तपरक अनुभव उपलब्ध कराना, यानी कि जब बालक करके देखेगा तो उसे स्वयं से चीज़ों के बारे में स्वयं जब वो उन चीज़ों को करेगा सीखेगा तो उसे उसका अनुभव प्राप्त होगा, एक्सपीरियंस मिलेगा उन चीज़ों के बारे में, उसका जो ज्ञान होगा वो हमेशा के लिए हो जाएगा, स्थिर ज्ञान हो जाता है। जब कोई कार्य स्वयं से प्रत्यक्ष रूप से स्वयं के द्वारा किया जाता है तो वो हमेशा के लिए एक स्थायी ज्ञान के रूप में बालक के जीवन में सम्मिलित हो जाता है। तो इसका आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन पर। पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति निम्न में से किसका समर्थन नहीं करती है? तो इनमें से किसका समर्थन नहीं करती है? इसमें चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए एक बार। बच्चे कम गलती करें, बच्चों से बहुत से प्रश्न पूछें, बच्चों को खोज के लिए पर्याप्त स्थान मिले, या फिर बच्चों को करके सीखने का अवसर मिले। तो ऊपर अभी करके सीखने को बल दिया गया था, यानी कि ये ऑप्शन सही है। इसमें पूछा गया समर्थन नहीं करती, तो इसका तो समर्थन करती है। बच्चों को खोज खोज के लिए पर्याप्त स्थान मिले, ये भी सही है। अगला, बच्चों से बहुत से प्रश्न पूछे जाएं, ये भी सही है। पहला ऑप्शन दिया गया बच्चे कम गलती करें, बल्कि बच्चों को हमेशा प्रेरित करना चाहिए कि वो कोई भी कार्य करें, उसे करना आवश्यक होता, गलतियां होना आवश्यक नहीं होता है। तो इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, जो कि इसका समर्थन नहीं करता है। इसका आपका बच्चे कम गलती करें, इसका पर्यावरण अध्ययन समर्थन नहीं करता है। इसके बाद अगला फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर की अच्छी ईवीएस पाठ्य चर्चा में चर्चा में होना चाहिए, क्या शामिल होना चाहिए आप लोगों को बताना है कि ताकि अच्छे से पर्यावरण अध्ययन की पढ़ाई की जा सके। तो इसका आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन का पहला ऑप्शन सही हो, फोर्थ नंबर क्वेश्चन का पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। पाठ के अंत में अधिक अभ्यास प्रश्न सम्मिलित करना, यानी कि पाठ के अंत में ऐसे प्रश्नों को सम्मिलित करना जिससे कि उसकी प्रैक्टिस हो सके, और मेनली ऐसे क्वेश्चन जिससे कि वो प्रत्यक्ष चीज़ों को वातावरण से प्रत्यक्ष रूप से जुड़कर उन चीज़ों का प्रयोग करके स्वयं के द्वारा करके सीखे। तो इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पर। पर्यावरण शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए पाठ्यचर्या किन बातों पर आधारित होनी चाहिए? तो दोस्तों इसका जल्दी से आंसर बताएं आप लोग। पर्यावरण के विषय में अधिगम, पर्यावरण के द्वारा अधिगम, पर्यावरण के लिए अधिगम, या फिर फोर्थ ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो देखिए दोस्तों तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही दिए गए हैं कि पर्यावरण शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए पाठ्यचर्या इन सभी बातों पर आधारित होनी चाहिए। पहला भी सही, दूसरा भी सही, तीसरा भी सही, यानी कि इसका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब इसके बाद बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। किस आयु वर्ग का बालक पर्यावरण में होने वाली घटनाओं में जिज्ञासा तो अधिक रखता है लेकिन उसकी अवधारणाओं को समझने में असमर्थ रहता है? यानी कि उसे जिज्ञासा तो होती पर्यावरण के बारे में समझने में या उसे जानने में, लेकिन उसकी अवधारणाएं जो होती हैं, कॉन्सेप्ट होता है, उसे नहीं समझ सकता है। तो ये कौन सी उम्र होती है? जल्दी से आंसर बताइए, कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि इसमें दो सेम एज लगभग दिए गए। इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, पाँच वर्ष से सात वर्ष। कुछ लोगों ने आठ से चौदह वर्ष किया होगा, ये बिल्कुल गलत है। थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। क्यों सही हो जाएगा? क्योंकि इस उम्र में बालक की बुद्धि इस प्रकार की होती है कि उसके अंदर प्रश्न पूछने की जिज्ञासा की इच्छा तो होती है, चीज़ों को समझना भी चाहता, लेकिन उस समय उसकी बुद्धि का मानसिक विकास इतना नहीं हो पाता कि वो उसकी अवधारणाओं को, जो मेन उसकी कॉन्सेप्ट है, उन चीज़ों के बारे में अच्छे से समझ सके। उसे कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता है, लेकिन जिज्ञासा होती है। तो ये आपका, इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगर कॉन्सेप्ट भी समझ में आ रहा है, जिज्ञासा भी हो रही है, तो यानी कि इसका आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाता है, लेकिन कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा इसलिए थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सेवन नंबर क्वेश्चन है, एकीकृत उपागम की व्यवस्था करते समय ध्यान देना चाहिए। एकीकृत उपागम की जो व्यवस्था की जाती है उस समय किन बातों का ध्यान देना चाहिए। एकीकृत उपागम होता है जब कई अलग-अलग सब्जेक्ट एक साथ मिलाकर एक ही में पढ़ाए जाते हैं तो उसे एकीकृत उपागम कहा जाता है। अब एकीकृत उपागम के अंतर्गत किन बातों का विशेष ध्यान देना चाहिए। पहला ऑप्शन है विषय वस्तु को सरल से जटिल की ओर संगठित करने में, दूसरा पाठ्यक्रम की विभिन्न इकाइयों को क्रमबद्ध रूप से व्यवस्थित करने में, मंद बुद्धि व पिछड़े बालकों की अधिगम गति बढ़ाने में, या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए दोस्तों ऊपर के तीनों ऑप्शन जो दिए गए बिल्कुल सही लग रहे होंगे आपको, बिल्कुल सही दिए गए, यानी कि पहला, दूसरा, तीसरा तीनों ऑप्शन सही, तो इसका आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। एकीकृत उपागम के अंतर्गत जो विषय वस्तु होती है वो सरल से जटिल होनी चाहिए, विभिन्न इकाइयों को क्रमबद्ध रूप से रखा होना चाहिए, यानी कि अलग-अलग सब्जेक्ट जो हैं वो क्रमबद्ध रूप से लाइन से लगे हुए हैं ताकि एक एक कॉन्सेप्ट को समझते हुए अगली पर बढ़ा जाए, और मंद बुद्धि और पिछड़े बालकों की जो अधिगम गति है उसे बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एट्थ नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत किस विषय का अध्ययन करना चाहिए। तो पर्यावरण के अंतर्गत किसका अध्ययन कराया जाता है आप लोग बताइए। देखिए भूगोल का कराया जाता है, स्वास्थ्य व पोषण का कराया जाता है और जीव विज्ञान का कराया जाता है। यानी कि इसके जो तीनों ऑप्शन दिए गए सही हैं, तो उपरोक्त सभी यानी कि फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत आपका भूगोल, पृथ्वी, वातावरण, जितनी भी चीज़ें हमारे आसपास हैं उन सभी का अध्ययन कराया जाता है। यानी कि प्रत्येक ऐसी चीज़ जो कि वातावरण से संबंधित है और बालक को प्रभावित करती है, वो सभी चीज़ें पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत ही आती हैं। इसके बाद नाइन नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण शिक्षा का मुख्य जोर विद्यार्थियों को अपनी वास्तविक दुनिया जिसमें वे रहते हैं, जो खाली स्थान और खाली स्थान है से रूबरू कराना है। यानी कि इनमें से क्या ऑप्शन ऐसे हैं, वास्तविक दुनिया जिसमें वो रहते हैं तो उससे किससे रूबरू कराया जाता है, किन चीज़ों से जिसमें वे रहते हैं, जो खाली स्थान, ये चारों ऑप्शन दिए गए हैं, देखिए आप लोग कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, प्राकृतिक, प्राकृतिक और सामाजिक, यानी कि जिसमें वे रहते हैं जो प्राकृतिक और सामाजिक है से रूबरू कराना होता है। मेनली प्राकृतिक और उसके बाद सामाजिक, ये दोनों चीज़ें मुख्य रूप से होती हैं। बाकी जो दिए गए राजनीतिक ये गलत हो गया, आर्थिक भी नहीं है, मेनली जो है प्राकृतिक और सामाजिक हो गए। अब इसका टेन नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर विज्ञान व सामाजिक विज्ञान को एक ही विषय पर्यावरण के तहत पढ़ाया जाता है, यह विज्ञान शिक्षण का खाली स्थान है। तो दोस्तों अभी ऊपर मैंने आपको बताया था कि जब अलग-अलग दो तीन सब्जेक्ट एक साथ पढ़ाए जाते हैं, एक ही सब्जेक्ट में सम्मिलित करके मिलाकर पढ़ाए जाते हैं, तो वो एकीकृत उपागम कहलाता है। तो यानी कि इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि इसमें देखिए विज्ञान और सामाजिक विज्ञान इन दोनों सब्जेक्टों को मिलाकर एक सब्जेक्ट बनाया गया पर्यावरण अध्ययन, जिसका अध्ययन बच्चों को कराया जाता है। विज्ञान शिक्षण का एकीकृत उपगम उपागम कहलाता है। तो इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर, छात्रों को पर्यावरण अध्ययन की सभी शाखाओं के साथ पढ़ाने हेतु कौन सा उपागम श्रेष्ठ होता है? यानी कि सभी शाखाओं को एक साथ पढ़ाने के लिए कौन सा उपागम श्रेष्ठ होगा? तो इसके चारों ऑप्शन देख लीजिए, बताइए कौन सा उपागम जो होता है वो श्रेष्ठ माना जाता है। तो देखिए दोस्तों एकीकृत उपागम दिया गया, यही सबसे श्रेष्ठ माना जाता है, जो कि पर्यावरण अध्ययन की सभी शाखाओं को एक साथ पढ़ाने हेतु होता है, क्योंकि एकीकृत उपागम ही सभी शाखाओं को एक साथ और क्रमबद्ध रूप से पढ़ाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है, यही सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। इसका आपका सेकेंड नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला इसके बाद है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में रेलवे टिकट का नमूना दिखाना। जो रेलवे टिकट का नमूना दिखाया जाता है वो किस प्रकार का उदाहरण है, किसके किससे संबंधित होता है। तो चारों चारों ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जल्दी से देखिए बताइए। तो इसमें पहला ऑप्शन जो दिया गया, बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया कराने के अवसर देता है। रेलवे टिकट का नमूना इसलिए दिखाया जाता है ताकि बालकों को जो वास्तविक जानकारी उससे रूबरू कराकर उसकी अंतःक्रिया तक पहुँचाने के अवसर प्रदान किए जाएँ और उस चीज़ को वो बालक समझ सके, यानी कि जब उसे सामने से रेलवे टिकट दिखाया जाए तो वो समझ सके हाँ ये रेलवे का टिकट है, इससे हम ट्रेन पकड़ सकते हैं। तो बाकी जो ऑप्शन दिए गए हैं गलत हैं, फर्स्ट नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन का बालक के भविष्य से क्या संबंध है। तो दोस्तों पर्यावरण अध्ययन का बालक के भविष्य से क्या संबंध होता है, जल्दी से देखिए एक एक ऑप्शन और बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन है, बालक भविष्य में एक व्यक्ति के रूप में अपने पर्यावरण में ही जीवन यापन करे, ये बालक के भविष्य से संबंधित होता है और इसीलिए बालक को पर्यावरण का अध्ययन कराया जाता है। दोस्तों एक एक क्वेश्चन का आंसर जरूर देते रहिए और अंत में बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर करते रहा करिए, क्योंकि इस समय आप लोग वीडियोज़ को ज़्यादा नहीं देख रहे हैं, इसलिए जल्दी से जल्दी वीडियो को शेयर कर दिया करें ताकि सभी लोगों के पास तक वीडियो समय पर पहुँचती रहे। अगला फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन वानिकी से संबंधित है। तो इनमें से ऐसा कौन है जो वानिकी से संबंधित है। वानिकी का मतलब क्या होता है? वानिकी का मतलब होता है वनों का प्रबंधन करना, वनों का संरक्षण करने की जो पूरी प्रक्रिया होती है वो वानिकी कहलाती है। तो इसके अंतर्गत किससे संबंधित है? देखिए पहला ऑप्शन है वानिकी वनों का संरक्षण है, दूसरा वानिकी एक वैश्विक क्रिया है, इसका तीसरा है वानिकी वनों का प्रबंधन है। यानी कि तीनों ऑप्शन सही हैं, तो इसका आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा कि उपरोक्त सभी वानिकी एक ऐसी वैश्विक क्रिया या प्रक्रिया होती है जिसके अंतर्गत वनों का संरक्षण और वनों का प्रबंधन किया जाता है। अब इसके बाद बढ़ते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पर। प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन के लिए किस उपागम का अनुपालन नहीं करना चाहिए? तो दोस्तों पर्यावरण अध्ययन के लिए इनमें से किस सूत्र का, शिक्षा सूत्र का या फिर उपागम का प्रयोग नहीं करना चाहिए? तो फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, अमूर्त से मूर्त का, क्योंकि प्राथमिक स्तर में बालक का इतना विकास, इतना मानसिक रूप से या इतनी उसकी बुद्धि नहीं बढ़ पाती कि वो चीज़ों को अमूर्त रूप में समझ सके, ना ही वो उन चीज़ों को की कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ सकता। सिर्फ उसे जो प्रत्यक्ष रूप में चीज़ अभ्यास के द्वारा सिखाई जाती है, सिर्फ उन चीज़ों को ही बालक समझ पाता है और उनके द्वारा ही पर्यावरण का अध्ययन कर पाता है। तो इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, अमूर्त से मूर्त। इसके बाद सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय परिचर्या चर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार कौन सी पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु है? तो दोस्तों इनमें से आपको बताना कौन सी पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का आपका सेकंड ऑप्शन दिया गया, भू भोजन जो है ये पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु के अंतर्गत आता है। ये किसके अंतर्गत बताया गया था? ये आपको एनसीएफ 2005 यानी कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अंतर्गत बताया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एनसीएफ 2005, इसे हम लोग अलग से डिस्कस करेंगे। लास्ट ईयर भी मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया था और इससे लगभग दो नंबर तीन नंबर के क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं और बिल्कुल इजी सा टॉपिक है, एक ही वीडियो में एक ही बार में पूरा टॉपिक कवर हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अंतिम क्वेश्चन सेवनटीन नंबर क्वेश्चन पर। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण से उन प्रक्रियाओं पर आधारित कौशलों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए, कौन सा एक कौशल नहीं है कि इनमें से कौन सा ऐसा एक कौशल नहीं जिसे बढ़ावा नहीं देना चाहिए? तो दोस्तों इसका आपका जल्दी से बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। फर्स्ट नंबर ऑप्शन दिया गया निर्धारण। निर्धारण सही नहीं है, निर्धारण कोई कौशल नहीं, ना ही किसी चीज़ को निर्धारित किया जाना चाहिए। इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, निर्धारण। ये दोस्तों आपके सेवनटीन क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब आपको बताना है कि इनमें से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। अगर कोई डाउट हो, कोई सजेशन देना हो, इसके अलावा कोई अन्य टॉपिक या स्पेसिफिक टॉपिक या सब्जेक्ट चाहते हो तो वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा, ताकि उसकी वीडियो भी आपके लिए जल्द से जल्द हम लोग ला सकें। इसके अलावा दोस्तों अब आज का अंतिम 18 नंबर क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो दोस्तों आप लोगों को बताना है ईवीएस की फुल फॉर्म क्या होती है, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। अपने आंसर अधिक से अधिक संख्या में जरूर देते रहें। वीडियो को शेयर करना मत भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में अपने विचार देना ना भूलें। आज के इस पार्ट में इतना ही। Thank you दोस्तों।